इस बजम को सजाने में बहुत सारे लोगों की काविशे हैं, कोशिशे हैं इसलिए एक और पहली बार इस में महफिल में कलाम पेश करने के लिए जनाबِ असीम सहब से गुजारिश कर रहा हूँ जब वो स्टेज पे तश्रीफ लाएंगे तो आप लोग उनके चेहरे को तो पहचान जाएंगे दीगर चीज़ों की वज़ा से लेकिन शेरो सुखन के मैंदान में आपकी पहली मुलाकात होगी तालियों के दर्मान इस्तिक्वाल कीजिए जनाब असीम काकोरी मेरे और इनके नाम में फर्क इतना है कि मैरे में आस्म जाएंगे मैं है बस इतना ही फरक है बहुत बहुत शुक्रिया आस्म सहब आपने होस्ल अबजाई के लिए और आपने मुखखः दिया पहली दफिए शेर पढ़ने के लिए किसी को चाहकर फिर दूरियां अच्छी नहीं लगती मुझे अब इसलिए नजदी कियां अच्छी नहीं लगती कई सदियों पुराने रिष्टे अक्सर तूड याते हैं कई सदियों पुराने रिष्टे अक्सर तूड जाते हैं मुझे नहीं लगती एक घजल के चंद अशार पेश करता हूँ तुम खुश हो अपने फैसले पर अच्छी बात है लेकिन मेरी खुशी भी तुमारे साथ है एसास तुम को मेरी कमी का हो किसलिए एसास तुम को मेरी कमी का हो किसलिए आखिर तुमारे हाद में तूझे का हाद है नजर आपने बहुत सही किया है यह इसलिए हमने रियाज आई के लिए कहाँ ता फिर से एक बार रियाज आई के लिए पर देते हैं तुम खुश हो अपने फैसले पर अच्छी बात है लेकिन मेरी खुशी भी तुमारे ही साथ है एसास तुम को मेरी कमी का किस लिए है एसास तुम को मेरी कमी का हो किस लिए आखिर तुमारे हाथ में दूजे का हाथ है और इसी के साथ हम आखरी एक अधर का मका पेश करते हैं और पिर अपनी जंगा लेंगे खुदा ही जाने कहां पर मुकीम कर दी गई खुदा ही जाने कहां पर मुकीम कर दी गई बिचड़ के और अजियत अजीम कर दी गई खुदा ही जाने कहां पर मुकीम कर दी गई बिचड़ के और अजियत अजीम कर दी गई असीम कोई अदालत तो दे सदा इसकी कि एक पाक महबद यतीम कर दी गई बहुत बहुत शुक्रिया